Good morning all of you, सुबह हो चुकी है और सब जा चुके है अपने अपने काम पे, कोई स्कूल गया है तो कोई गया है ओफिस, तो चले हम भी अपने काम पे लग जाते हैं तो आज मैं कुछ special बनाने वाली हूँ, तो उसकी तेयरी हमें सुबह से करनी होगी, तब जाके हम उसको शाम को enjoy कर पाएंगे तो आज मैं बनाने वाली हूँ तुवर टोठा, तुवर टोठा गुजरात महसाना की बहुत ही famous डिश है, और इस डिश का main ingredients है हरा लसुन हरा लसुन तो सर्दियों में ही मिलता है, तो यह dish सर्दियों में ही बनती है, तो चलिए बनाते हैं तुवर टोठा, तो तुवर टोठा बनाने के लिए हमें यहाँपे चाहिए तुवर, तो यह जो साबुद वाली तुवर आती है वो हमें चाहिए, यह आपको किसी भी grocery store या फिर mall में easily मिल जाएगी तो ये दिखिए ये tour कुछ इस तरह की दिखती है अच्छे से देख लीजिए ताकि जब भी भी आप लेने जाओ आपको आसानी रहे तो ये tour हो यहाँ पर मैंने ली है तीन कप आपके घर में कितने member है उसके according आप इसकी quantity कम जादा कर सकते हो मैं यहाँ पर 4-5 लोग के लिए बना रहे हूँ तो इतनी quantity enough है इतने में 4-5 लोग आराम से इसे खा सकते हैं तो आपके घर में कितने members है उस हिसाब से आप इसकी quantity ले सकते हो तो मैंने जिस तरह बताया आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कितनी quantity चाहिए तो यहाँ पर मैंने तूवर को अच्छे से wash कर लिया है 3-4 बार इसे अच्छे से wash कर लेना है और अब इसमें डालेंगे पानी तो पानी यहाँ पर हमें 2-3 glass चाहिए तूवर अच्छे से डूब जाने चाहिए और उसके ओपर अच्छा खासा पानी होना चाहिए तूपकि तूवर जब फूलेगी तब उसके quantity डबल हो जाएगी अगर पानी कम होगा तो तूवर अच्छे से भीगेगी नहीं और उसे पकने में पहुँड टाइम लगेगा तो पानी अच्छा खासा डालना है हमें और इसे हमें 7-8 गंटे तक भीगने के लिए छोड़ देना है तो ये देखिए 7-8 गंटे हो चुके हैं शाम हो चुकी हैं और मैं आ गई हूँ किचन में तो चलिए इसे मैं आपको खुल के दिखाती हूँ तो ये देखिए हमने कितना सारा पानी डाला था और उपर थोड़ा सा ये पानी दिख रहा है और ये तूवर फुल के टबर हो गई है तो अब इसके अंदर डालेंगे नमक तो यहाँ पर नमक मैंने डेट चमर टाला है अब कुकर का टकन लगा देंगे और पान से छे विसल आने तक इसे बॉइल कर देंगे अगर आपको लगे के कच्ची रह गई है तो आप थोड़ा सा पानी और एड़ कर गे एक दो विसल और लगा सकते हो तो चलिए तूवर बॉल हो रही है तब तक हम बाके का काम कर लेते हैं तूवर टोठा बनाने में बहुत सारा सामाल लगता है तो यह देखिए सब मैं लेके आ गई थी मार्केट से लेकिन बाहर ही रह गया था तो मैं लेके आ गई कीचन में हमारे यहां तूवर टोठा के साथ चलिबी खाई चाती है तो मैंने देखा कि दुकान पर एकदम गरम गरम चलिबी बन रही थी तो मैं लेके आ गई और यह देखिए कितनी मस लग रही है मेरे मुमें तो पाने आने लगा था तो मुझे तो कंट्रोल ही नहीं हुआ मैंने तो खाना स्टार्ट कर दिया क्योंकि मुझे जले भी बहुत ही पसंद है और अगर आपको भी पसंद है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तो चलिए आप लसुन को साफ कर लेते हैं लसुन के उपर बहुत मित्ती और धूल होती है तो इसे अच्छे से साफ करना बहुत ही ज़रूरी है तो 2-3 बार लसुन को अच्छे से पानी से वाश कर ले यहाँ पर मैंने 300 ग्राम लसुन लिया है क्योंकि मैंने 300 ग्राम तूर ली है तो आप जितनी भी तूर ले उतना बराबर आप लसुन ले हमें यहाँ पर तूर और लसुन की quantity सेम लेनी है क्योंकि दोनों की quantity सेम होगी तब यह डिसका टेस बहुत ही बढ़ी आएगा तो आप टमांटर ले ले लेते हैं और उसे भी अच्छे से दो लेते हैं तो यहाँ पर मैंने 4-5 टमांटर लिये हैं और अच्छे से दो लिये हैं तो चलिए यह सब लेके चलते हैं हॉल में क्योंकि इसकी preparation में बहुत टाइम लगता है मैं यहाँ पर खड़े अखिली बनाओंगी तो ठक भी जाओंगी और बोर भी हो जाओंगी तो सब मिलके करेंगे तो बहुत मज़ा भी आएगा और यह हमारा जो काम है वो फटाफट से हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने सब कुछ निकाल लिया है जो जो हमें चाहिए और अब हम सब मिलके इसकी प्रिपरेशन करेंगी तो यहाँ पर मैं जो लसुन है वो दे रही हूँ मेरे हस्बन को तो वो अच्छे से काट लेंगे वो एकदम बारिक काटते हैं तो मैंने ये काम उन्हें दे दिया है और बाकी का काम मैं और मेरे बच्चे कर लेंगे तो चलिए इन दोनों को भी काम पे लगा देते हैं वैसे तो इन दोनों को ये सब काम बिलकुल भी बसंद नहीं है लेकिन आज जो डिश बन रही है इन दोनों की फेवरिट डिश है इसलिए क्रिशा और उद्र भी बैट गए हैं हेल्प करवाने के लिए इस तरह सब सातने मिलके काम करते है तो काम जलि-जलि तो होई जाता है लेकिन मज़ा भी भी बहुत आता है तो सब अपना-पना काम लेके बैट गए हैं क्रिशाआनार के डाने निकाल रही है और उद्रु के मैंने दे दिए हैं अंगुर डाली में से निकालने के लिए और मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ मिर्ची तो यहाँ पे अद्रक, मिर्च, लसून, प्यास, ट्रमार्टर, फ्रूट्स बहुत सारे चीजे लगती हैं इस रेसीपी में इसलिए इडिश टेस्ट में बहुत ही बड़िया लगती है इसे बनाने में थोड़ी से मेहनत लगती है लेकिन मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है तो मीठा फल खाना है तो थोड़ी से मेहनत तो करनी पड़ेगी तो अल्मोस्स सारे प्रिपेरेशन हो चुकी है और मैं चल दी हूँ किचन की ओर अब किचन में जाके जो बाकी प्रिपेरेशन है वो खतम कर लेते हैं तो सबसे पहले हम प्यास को चॉप कर लेंगे यहाँ पर मैंने तीन से चार प्यास लिये हैं और इन्हें चॉपर में चॉप कर लिया है इन्हें हमें इस तरह बारिक चॉप करना है तो प्यास चौप हो गए हैं और अब मैंने ले लिए हैं टमाटर तो टमाटर मैंने ले लिए थे 5 और इने भी हम चौपर में चौप कर लेंगे एकदम उसके प्योरी ने बनाएंगे लेकिन इस तरह चौप कर लेना है कड़नें और अब हम्हों चौप कर लेंगे अद्रक आर मिर्च तो यहां पर मैंने तीन से चार मिर्च लीजत ल verlier है हरी मिर्च बकते हैं मैंने बिल्कुल भी पाने देला है इसे ऐसे ड्रै कर्श करना है आप इसे कूट की भी ले सकते तो चलिए अब आ गए हमारे शेफ तो ये बनाएंगे तुवर टोठा तुवर टोठा बनाने के लिए हमें तेल बहुत ही कॉंटिरी में चाहिए लगबक 300 ml जितना इसमें तेल चाहिए तो यहां पे हमें तुवर लसून और तेल तीनों की मातरा सेम रखनी होगी तो यहां प तुवर कच्ची रेगी है अच्छे से प्रेस नहीं हो रही है तो एक दो विसल और लगा लीजिए अगर कुकर में पानी कम है तो थोड़ा सा पानी एड़ कीजिए और इसे फिर से बॉइल कर लीजिए तो चलिए अब ऑईल अच्छे से गरम हो चुका है तो इसके अंदर दाल दिया है लसून लसुन को हमें थोड़ी दिर पकने देना होगा क्योंकि लसुन को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो इसे 5-7 मिन तक हम एकदम लोवव लें पर पकने देंगे से mix कर लेना है और अभी यहाँ पर 5-7 मिट हो चुके हैं लसुन भी अच्छे से पक गया है तो इसके अंदर एड़ करेंगे हरी मिर्च और अद्रक की पेस्ट इसे भी हमें 1-2 मिर्च पकने देना है उसके बाद इसके अंदर एड़ करेंगे प्याज तो प्याज को हमें 3-4 म ब्रम हो जाए फिर इसके अंदर कर देंगे सारे मसाले तो यहां पर मैंने दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ड और दो चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच हल्दी और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लिया है एक दो मिन पका लेंगे फिर इसके अंदर एड़ करेंगे आधा गलास पानी पानी उबलने लगे और थोड़ा सा रेड्यूस हो जाए फिर इसके अंदर डालेंगे टमाटर तो टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसे 5 मिनिट हम उबलने देंगे 5 मिनिट के बाद हम टे जो हमने पहले से बॉयल करके रखी है तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एकदम लो फ्लेम पे इसे छोड़ देंगे जब तक ही इसमें से तेल ना चूटने लगे जब तेल चूटने लगे फिर इसके अंदर एड़ करेंगे घुड तो यहां पर मैंने दो से तीन चम्मच गुड लिया है अगर आपको मिठा नहीं पसंद है तो आप गुड को स्किप कर सकते हो लेकिन ये जो तूवर टोटा है वो खटा मिठा ही अच्छा लगता है तो गुड दालेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा गुड का पानी चूटने लगे अच्छे से इसकी फ्लेम आफ कर देंगे तूवर टोटा अल्मोस रेडी होने को आया है तो अब ब्रेट सेख लेते हैं इसके साथ ब्रेट बहुत ही अच्छी लगती है आप तेल के साथ भी सेख सकते हो और बटर के साथ भी तो हमारे गर में सबको अलग अलग पसंदे किसी को तेल वा तो इस तरह मैंने सारी ब्रेट को सेख लिया है तो यह दिखे ब्रेट का काम भी खतम हो चुका है और अब हम टोटा को भी फाइनल टच दे देते हैं तो यह देखे सारा तेल चूटके बाहर आ गया है और यह जो हमने गूट डाला था उससे भी अच्छा पानी चूटा है तो एकदम रसादार हमारा तूट टोटा बनके रेडी हो चुका है और अब उसके अंदर डाल देंगे फ्रूट्स तो उपर से सारे फ्रूट्स डालके अच्छे से मिक्स कर लेना है और यह देखे तूट टोटा एकदम रेडी है बहुत अच्छी खुश्बू हो रही इसम हम सब मिलके करेंगे तूट टोटा पार्टी चलिए मैं फटा फट से सबको सर्व कर लेती हूं तो इस तरह प्लेट में थोड़ा सा तूट टोटा निकालेंगे जली भी रख देंगे ब्रेड रख देंगे और उपर से सेव प्लेट हमारी रेडी हो चुकी है तो चलिए बहुत ही मज़ाएगा ओके तो मिलते जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करशना